नमस्कार, मेरा नाम प्रकाश है, आप Today Bihar News देख रहे हैं। बिहार विधानसभा चुनाव के दहलीज पर खड़ा है। इस बीच बिहार 22 अक्टूबर को शिक्षक निर्वाचन का भी चुनाव होना है। तमाम कैंडिडेट्स मैदान में हैं। हमारे साथ बातचीत के लिए Saran Nirvachan क्षेत्र से निर्दलीय कैंडिडेट्स Ranjeet Kumar हैं। सर, सबसे पहले जानना चाहेंगे, इस बार चुनावी मैदान में है, किस तरीके का रिस्पांस मिल रहा है?
Today Bihar के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं Professor Ranjeet Kumar, राजनीति विज्ञान विभाग जेपी विश्वविद्यालय में प्राध्यापक हूँ और Saran शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से मेरी भी मजबूत दावेदारी है। इस में मैं मोतिहारी में भी हूँ और विभिन्न विद्यालयों का भ्रमण करके लौटा हूँ। जहाँ तक आप मुद्दों का सवाल है,
रिस्पांस पहले कैसा मिल रहा है, मुद्दे पे आएंगे।
रिस्पांस तो एक तरफा है। मैं लगभग कई वर्षों से Saran शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र के दायरे में पांच जिले आते हैं, सारण, सिवान, गोपालगंज, पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण। कई वर्षों से मैं तमाम शिक्षक विद्यालयों का भ्रमण कर रहा हूं, शिक्षकों से रूबरू हुआ हूं, अपनी बात शिक्षकों तक पहुंचाई है और उनकी बात सुनी है, उन्हीं से उनकी समस्याओं को जाना है और उनके लिए पिछले कई वर्ष से मैं उनकी तमाम समस्याओं को मैं मजबूती से उठा रहा हूं। इसलिए शिक्षक मेरे क्रियाकलापों से पूरी तरह से परिचित हैं और पांचों जिले में चाहे नियोजित शिक्षक हों या वित्त रहित शिक्षक हों या मदरसा वाले हों या संस्कृत विद्यालय के शिक्षक हों, मेरे पक्ष में पूरी तरह से गोलबंद हैं।
कई सवाल भी खड़े होते हैं जब चुनाव आते हैं तो वादे शिक्षकों से भी किए जाते हैं। बिहार में विधानसभा का चुनाव भी है और चुनाव के क्रम में कहा यह भी जा रहा है कि अगर सरकार बिहार में बनती है तो शिक्षकों पर भी विचार होगा। जो मौजूदा स्थिति है बिहार में, शिक्षकों का जो हाल है, क्या लग रहा है, क्या नाराजगी आप देख रहे हैं उन लोगों में?
बिहार के किसी पॉलिटिकल पार्टी के एजेंडे में शिक्षा और शिक्षक नहीं है। अभी जब तक ये शिक्षकों का हाल में ही इसी साल आंदोलन चल रहा था तो विपक्ष की पार्टियां थी उस समय वेतनमान और उन पुरानी सब देने की बात कर रही थी। जो सत्ताधारी दल है उन्होंने तो शिक्षकों से बात करना ही गवारा नहीं समझा। तो ये बिहार में पक्ष और विपक्ष किसी के भी एजेंडे में शिक्षा और शिक्षक नहीं है। इसीलिए मैंने किसी राजनीतिक दल से उम्मीदवारी नहीं दी है और मैं स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ रहा हूं और शिक्षकों के मुद्दे पर लड़ रहा हूं। मैं केवल निमित्त मात्र हूं, मेरा चुनाव पूर्णतः शिक्षक ही लड़ रहे हैं।
बिहार में अगर शिक्षकों की बात करें रंजीत जी, तो सबसे बड़ा मुद्दा फिलहाल बिहार में समान काम समान वेतन का है। कई शिक्षकों के संगठन भी हैं जिन पर आरोप भी लगे, जिन्होंने मांग भी किया, सरकार ने उनकी बातें सुनी भी कह सकते हैं, क्योंकि अब भी आंदोलन जारी है, शिक्षकों का मांग जारी है। Ranjeet Ray अगर जीतकर जाते हैं तो क्या बिहार में समान काम समान वेतन की जो मांग शिक्षक कर रहे हैं उनकी आवाज को बुलंद करेंगे?
जैसे नियोजित शिक्षकों की जो मूल समस्या है, 2006 से बिहार में नियोजन का कार्य प्रारंभ हुआ है। जो निवर्तमान विधान पार्षद हैं उनकी सहमति से सभी अस्थायी पदों को सरेंडर करा दिया गया और नियोजन का जो कार्य, नियोजित शिक्षक बहाल हुए, उनकी जो सेवा शर्त आई पूरी तरह से एक पक्षीय, शिक्षक विरोधी एवं अपमानजनक रही है। बाद में शिक्षक कई बार 2015 में, 2017 में, 2020 में अपना आंदोलन भी किए वेतनमान और पुरानी सेवा शर्त के लिए। दुर्भाग्य ये है कि महीनों महीनों के आंदोलन के बावजूद सरकार ने शिक्षकों की मांग को नज़रअंदाज किया, उनकी मांगों पर कहीं से कोई गौर नहीं किया। जो नियोजित शिक्षक हैं उनकी मूल समस्या है, केवल वेतनमान का मुद्दा नहीं है, वेतनमान है, पेंशन है, सेवांत लाभ है, कालबद्ध प्रोन्नति का मुद्दा है, ग्रेच्युटी का मुद्दा है, सेवा निरंतरता का मुद्दा है, राजकर्मी घोषित करने का मुद्दा है, या फिर आपको पंचायती राज से अलग करने का मुद्दा है, अंतर जिला स्थानांतरण का मुद्दा है। इन तमाम मुद्दों पर शिक्षक लगातार आंदोलित रहे हैं और सरकार के तरफ से कोई पहल नहीं हुई है। इसलिए शिक्षकों में सत्ताधारी दल के प्रति बहुत ही आक्रोश है और जो निवर्तमान विधान पार्षद हैं वो सत्ता के साये में लगातार सुविधा की सियासत करते रहे हैं, इसलिए उनके भी प्रति शिक्षकों में भारी नाराजगी है।
अगर Ranjeet Kumar जीत कर जाते हैं तो क्या बिहार में नियोजित शब्द जिन्हें नीतीश कुमार ने कहा था कि हटा दिया गया, वो पूर्ण रूप से नियमित हो पाएगा?
देखिए, शिक्षकों को आज तक जो कुछ भी हासिल हुआ है वो संघर्ष से ही हासिल हुआ है और आगे भी संघर्ष से ही हासिल होगा। नियोजित शिक्षकों की समस्याओं के अलावा जो वित्त रहित शिक्षक हैं उनकी भी तमाम समस्याएं हैं। बिहार में दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार आठ से परीक्षा फल आधारित अनुदान देने की व्यवस्था की गई, लेकिन दुर्भाग्य ये है कि जो अनुदानित डिग्री कॉलेज हैं उनके शिक्षकों को 2010-11 तक का ही अनुदान मिला है और जो अनुदानित इंटर कॉलेज और हाई स्कूल हैं उनको 2013 तक का मिला है। तो अनुदानित डिग्री कॉलेज का 9 साल 8 साल का अनुदान बकाया है और जो हाई स्कूल है, इंटर कॉलेज है, उनका 6-7 साल का बकाया है। तो कुल मिलाकर परीक्षा फल आधारित अनुदान की जो नीति है वो पूरी तरह से विफल हो गई है। इन सवालों पर एक
रंजीत जी नियमित होंगे या नहीं, उनकी लड़ाई लड़ेंगे आप?
नियमित उन उसके लिए पूरी ताकत से, पूरी ईमानदारी से उनकी लड़ाई को लड़ा जाएगा। उनके नियमितीकरण के लिए, पुराने सेवा शर्त के लिए, वेतनमान के लिए और जो हमारे वित्तरहित भाई हैं उनको अनुदान के बदला वेतनमान देने के लिए पूरी मुस्तैदी से, पूरी ईमानदारी से, सड़क से सदन तक ईमानदारी के साथ संघर्ष किया जाएगा।
एक सवाल पूछेंगे, इससे पहले हम Today Bihar News के तमाम दर्शकों को यह बता देना चाहेंगे कि बिहार के कई विश्वविद्यालयों की भी बात करें तो तस्वीरें हमने आपको दिखाई है जहां शिक्षकों शिक्षकों को प्रताड़ित किया जाता है। मौजूदा तस्वीर भी हम आपको एक बार फिर से दिखा रहे हैं। मोतिहारी की तस्वीरें हैं, मोतिहारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की तस्वीरें हैं। आप देख पा रहे होंगे विवादों से घिरे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में भी कई बार आरोप लगे कि यहां पर प्रोफेसरों को प्रताड़ित किया जाता है।
अगर जीत कर जाते हैं तो क्या ये मुद्दा आगे चलकर बड़ा बनेगा? क्योंकि हमने कई नेताओं से बातें पूछी है, आश्वासन मिलता है उनको भी और हमें भी कैमरे, कैमरे के सामने बताई जाती है। Ranjeet Kumar क्या करेंगे?
जीतने की बात तो बाद की बात है। मैं पहले ही मोतिहारी केंद्रीय विश्वविद्यालय में जो समस्याएं हैं उसके बारे में मैं लगातार लिखता रहा हूँ, आवाज़ बुलंद करता रहा हूँ और कुलपति के खिलाफ मैंने मान माननीय राष्ट्रपति महोदय, मंत्री जी को, माननीय गृह मंत्री को तमाम पत्र भेजे हैं। उनके खिलाफ जितने आरोप हैं सीधे सीधे मैंने उनको ईमेल किया है और अखबारों में भी ये आया है। मुझे ये मालूम है कि बिहार में जो विश्वविद्यालय हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालय में तो जो हाल है ही, बिहार के जो अन्य विश्वविद्यालय भी हैं वहाँ भी पूरी तरह से अराजकता की स्थिति है और विश्वविद्यालय एक ऐसे कारखाना के रूप में परिणत हो जिसकी भ्रष्टाचार, जिसकी चिमनी से भ्रष्टाचार का धुआं निकल रहा है।
तो मजबूती से लड़ेंगे Ranjeet Kumar.
मैं लड़ने भिड़ने वाला आदमी हूँ, संघर्ष के लिए समर्पित आदमी हूँ, बिकने वाला झुकने वाला आदमी नहीं हूँ। मैं इसके पहले बिहार सरकार में भी पदाधिकारी रहा हूँ और उस नौकरी से इस्तीफा दे करके मास्टरी में आया हूँ। तो शिक्षकों को ये मालूम है कि मैं संघर्ष के प्रति समर्पित आदमी हूँ और जो लक्ष्य संधान कर लिया उसके प्रति पूरी ईमानदारी से मैं लगा रहूँगा और मुझे पूरा विश्वास है कि शिक्षकों ने यदि मुझे मौका दिया तो शिक्षकों की तमाम समस्याएं का सकारात्मक हल निकलेगा।
आखिरी सवाल कि इस चुनाव में दो दिग्गज पहले से चुनावी मैदान में हैं जो जीते भी हैं, क्यों आखिरकार जो शिक्षक हैं वो इस बार निर्दलीय चुनाव लड़ रहे Ranjeet Kumar को चुनेंगे?
निवर्तमान विधान पार्षद वर्षों से तीन महत्वपूर्ण पदों पर काबिज रहे हैं। वे उनतीस साल से बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष सचिव रहे हैं। पिछले 18 साल से वे यहाँ के विधान पार्षद रहे हैं और विधान पार्षद होने के नाते पिछले 12 साल से वे बिहार विधान परिषद की एक महत्वपूर्ण कमेटी निवेदन समिति के भी चेयरमैन रहे हैं। लेकिन इन तीन महत्वपूर्ण पदों पर काबिज रहने के बावजूद उनके नेतृत्व में नियोजित शिक्षक और वित्तरहित शिक्षकों की तमाम समस्याएं जस की तस हैं। उनके नेतृत्व में एक भी समस्या का निदान आज तक नहीं हो पाया है, इसलिए शिक्षक उनके खिलाफ पूरी तरह से गोलबंद हैं। और जहां तक एनडीए के प्रत्याशी का सवाल है तो सरकार के जो मुखिया हैं उन्होंने विधान परिषद में सरेआम कहा है कि मुझे शिक्षकों का मत नहीं चाहिए। तो कुल मिलाकर करके जो एनडीए के प्रत्याशी हैं उनके तो मुखिया ही कह रहे हैं कि हमको शिक्षकों का वोट नहीं चाहिए। इसलिए शिक्षक जो थोड़े भी स्वाभिमानी होंगे सत्ताधारी दल के प्रत्याशी को कदापि समर्थन नहीं करेंगे। और जो निवर्तमान विधान पार्षद हैं वो अपनी पारी खेल चुके हैं, अच्छा बुरा जो करना था कर चुके हैं, वयोवृद्ध हो गए हैं, अस्सी पचासी साल उनकी उम्र हो गई है। अब उनमें लड़ने भिड़ने की, संघर्ष करने का जज्बा, जोश, जुनून अब नहीं बचा है। और शिक्षकों की तमाम समस्याएं हैं, उसके लिए एक ऊर्जावान, जुझारू, संघर्षशील निडर प्रत्याशी की जरूरत है जो शिक्षकों के मुद्दे पर पूरी बेबाकी के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ सड़क से सदन तक संघर्ष कर सके। और मैं इसके लिए सक्षम उम्मीदवार हूं और मैं पिछले कई वर्षों से इस काम को करता रहा हूं, इसलिए शिक्षक मेरे पक्ष में गोलबंद है।
तो Saran Nirvachan Kshetra से निर्दलीय कैंडिडेट Ranjeet Kumar हमारे साथ हैं और वे कह रहे हैं कि चुनाव लड़ रहे हैं, जीतेंगे, मजबूती से शिक्षकों की लड़ाई लड़ेंगे। मुद्दा कई हैं, देखना होगा शिक्षक कितना सहयोग देते हैं। फिलहाल Today Bihar News के साथ आप बने रहे, लगातार यहाँ खबरों का सिलसिला जारी है। धन्यवाद।